दोस्तों, अपने Google Ads के डैशबोर्ड में आप सबसे पहले यहाँ टूल्स की बटन दबाएं और यहाँ कन्वर्जन की बटन दबाएंगे हम। कन्वर्जन में आप देख सकते हैं आपको सारे कन्वर्जन्स मिलेंगे। हम हमारे ई कॉमर्स Shopify स्टोर के लिए सेटअप करेंगे, तो उसके लिए आप यहाँ पे न्यू conversion action की बटन दबाएं। उसके बाद हम यहाँ website को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद सबसे पहले ये पूछता है कि क्या आपके डोमेन पे conversion tracking है कि नहीं, तो वो चेक करने के लिए यहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम डालना है, यानी कि आप अपने होम पेज का यूआरएल कॉपी करके यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद स्कैन की बटन दबाएंगे। स्कैन कंप्लीट होने के बाद आप यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। दोस्तों, दो तरीके से conversion tracking कर सकते हैं, एक ऑटोमेटिकली और एक मैनुअल। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि हम मैनुअल conversion tracking करेंगे। उसके लिए आप स्क्रॉल करके नीचे आ जाए जहाँ पे लिखा है create conversion action manually using code. यहाँ पे प्लस की बटन दबाएंगे, add a conversion action manually. दोस्तों, सबसे पहले हमको अपने कन्वर्जन की कैटेगरी चूज़ करना है, तो, तो हमारा कन्वर्जन जो होगा वो किसी भी प्रोडक्ट के बिकने के बाद जब वो थैंक यू पेज पे जाता है, जहाँ पे ऑर्डर कंफर्मेशन के बारे में लिखा हुआ रहता है, उस पेज पे अगर कोई पहुँच जाता है तो मतलब हमारी एक सेल हो गई और हमारा वो कन्वर्जन हो गया। इसलिए हम इसको परचेस की कैटेगरी में रखेंगे। तो यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन के बटन दबा के यहाँ पे से परचेस सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे एक बटन आ रही है conversion action ऑप्टिमाइजेशन ऑप्शन, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। दोस्तों प्राइमरी का मतलब ये होता है कि इस कन्वर्जन को कंसिडर करते हुए आपकी Google Ads की कैंपेन चलेंगी, और सेकेंडरी का मतलब ये होता है कि इसके कन्वर्जन को इम्पोर्टेंस ना देते हुए आपकी Google Ads की कैंपेन चलेंगी। यानी कि अगर हम परचेज़ वाले कन्वर्जन को प्राइमरी रखेंगे तो हमारा Google Ads जो है परचेज़ को इंपॉर्टेंस देगा और परचेज़ के लिए काम करेगा, अपनी बिडिंग के एडजस्टमेंट करेगा। और अगर हम जैसे ऐड टू कार्ट हो गया या चेकआउट, चेकआउट इनिशिएट वाला पेज हो गया, उसको अगर हम सेकेंडरी रखते हैं तो वो ये केवल ऑब्जर्व करेगा, उसके हिसाब से अपने बिडिंग का ऑप्टिमाइजेशन नहीं करेगा। तो I will suggest कि अपने परचेस को आप यहाँ पे प्राइमरी रखेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे कन्वर्जन में नेम डाल सकते हैं, तो आप डाल सकते हैं परचेस। मैं फिलहाल यहाँ पे डालूंगा परचेस डेमो, क्योंकि मैं आपके लिए एक डेमो कन्वर्जन क्रिएट कर रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे वैल्यू आता है, वैल्यू में हमको तीन ऑप्शन मिलते हैं, use the same value for each conversion, आपको सेम वैल्यू देनी है ईच कन्वर्जन, लेकिन अगर हमारा ई कॉमर्स स्टोर है तो सभी प्रोडक्ट की सेम वैल्यू नहीं होती, इसलिए हमको सेकंड ऑप्शन चूज करना पड़ेगा, use different value for each conversion. एक तीसरा ऑप्शन होता है don't use value for this conversion, पर हमारे ई कॉमर्स के लिए ये लागू नहीं करेगा। अगर आपका कोई ऐसा कन्वर्जन है जिसकी कोई वैल्यू नहीं है तो आप उसको भी चूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें एक ऑप्शन आता है एंटर अ डिफ़ॉल्ट वैल्यू। वैसे तो दोस्तों आपका ई कॉमर्स का कन्वर्जन होगा तो वहाँ से आपके गूगल को उसकी वैल्यू का उसका डेटा मिल जाएगा, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू डाल सकते हैं, क्योंकि अगर कन्वर्जन का वैल्यू नहीं मिलता है तो इस वैल्यू को Google Ads यूज़ करेगा अपने वैल्यू शो करने के लिए कि कितनी वैल्यू का कन्वर्जन हुआ है। अब यहाँ पे कितनी वैल्यू डालें ये आपके मन में सवाल आ रहा होगा, तो इस, तो इसके लिए दोस्तों आप अपनी एवरेज ऑर्डर वैल्यू डाल सकते हैं, मतलब आपके जो एवरेज ऑर्डर कितने रुपए के जाते हैं, लेट से हज़ार रुपये के एवरेज ऑर्डर होते हैं, या तो फिर आप लास्ट थर्टी डेज़ की टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स देख सकते हैं और टोटल रेवेन्यू को डिवाइड कर सकते हैं टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर से, तो आपका एवरेज ऑर्डर वैल्यू आ जाएगा, उसको आप यहाँ पे डाल सकते हैं। वो होगा लगभग आपका पाँच सौ, हज़ार, डेढ़ हज़ार, जो भी आपका हो वो आप यहाँ पे लास्ट थर्टी डेज़ के revenue divide by last thirty days के टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर्स को डिवाइड करेंगे तो वो आ जाएगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है एकदम सटीक होना, लेकिन आप यहाँ पे डाल सकते हैं। वैसे तो वो आपके थैंक यू पेज से सारी वैल्यू ले लेगा। अब दोस्तों हम नीचे आते हैं, यहाँ पे आता है काउंट। ये पूछ रहा है कि आपको हर कन्वर्जन जो है काउंट करना है या हर बार सेम कन्वर्जन को एक ही बार काउंट करना है। तो हमारा यहाँ पे रहेगा कि हर कन्वर्जन को काउंट करना है, क्योंकि ई कॉमर्स पे अगर बाइंग हो रही है तो सेम प्रोडक्ट दो तीन चार बार भी खरीदा जा सकता है एक ही पर्सन के द्वारा, इसलिए हम यहाँ पे एवरी को ही रहने देंगे। उसके बाद जो नीचे की सेटिंग्स आ रही हैं इसको एज इट इज़ रहने देंगे क्योंकि यही बेस्ट है अपने लिए। फिर हम यहाँ पे डन की बटन को क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद दोस्तों ये सेटअप हो गया। अब यहाँ पे हमको नीचे सेव एंड कंटिन्यू के बटन दबानी है। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन है कि हम गूगल टैग डाल सकते हैं अपनी website पे, या तो फिर हम हमारे वेब मास्टर को या हमारे वेब डेवलपर को जो है ईमेल कर सकते हैं सेकंड ऑप्शन से, या हमारे पास थर्ड ऑप्शन है Google Tag Manager का यूज़ करके हम इस कन्वर्जन को सेटअप कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि Google Tag Manager का यूज़ करके ही हम कन्वर्जन को सेटअप करना चाहिए और आज भी हम वैसा ही करेंगे। अगर आपको Google Tag Manager setup करते नहीं आता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में Google Tag Manager setup करने की लिंक मिल जाएगी कि कैसे अपने Shopify स्टोर से अपने Google Tag Manager को कनेक्ट करना है। अब हम यहाँ से इसको ऐसा ही छोड़ के सीधे चलते हैं अपने Google Tag Manager के पेज पे। दोस्तों अब हम Google Tag Manager के पेज पे आ गए हैं। यहाँ पे हमारा ऑलरेडी conversion tracking सेटअप है, लेकिन आपके लिए मैं फिर से एक और सेटअप करके बताऊंगा। तो सेटअप करने के लिए आप सीधे आ जाएं, यहाँ पे न्यू के बटन को हम दबाएंगे। न्यू के बटन को दबाने के बाद यहाँ पे पेंसिल के बटन को हम दबाएंगे और इसमें हम चूज़ कर देंगे Google Ads conversion tracking. इसको चूज़ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास ऑप्शन ऐसा भी आ सकता है conversion linker tag not found, जैसे कि मेरे में सेटअप है आपके में सेटअप ना हो। अगर सेटअप नहीं यहीं नहीं है तो यहीं के यहीं आपके पास ऑप्शन आ रहा होगा, उसको दो तीन बार क्लिक करेंगे आपका कन्वर्जन लिंकर सेटअप हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आता है कन्वर्जन आईडी। कन्वर्जन आईडी के लिए आपको क्या करना है, आप अपने वापस Google Ads में आइए और यहाँ पे आपको ये देखिए लिखा है कन्वर्जन आईडी, इसके नीचे वाली आईडी को हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और कॉपी करके अपने Tag Manager में यहाँ कन्वर्जन आईडी के बॉक्स में यहाँ पे ले जाके हम पेस्ट कर देंगे। दोस्तों सेकंड ऑप्शन है कन्वर्जन लेवल। ये कन्वर्जन लेवल के लिए भी हम वापस अपने Google Ads पे आएंगे और यहाँ कन्वर्जन लेवल लिखा हुआ है, इसके नीचे आप देखो परचेज डेमो आपके कन्वर्जन का नाम और उसके नीचे जो ऊटपटांग शब्दों में ये नंबर लिखे हुए हैं, अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं, इसको हम कॉपी करेंगे और कॉपी करके हम इसको यहाँ Tag Manager में कन्वर्जन लेवल के बॉक्स में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। अब दोस्तों हम स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे और हमको बताना है ट्रिगर, यानी कि ये कन्वर्जन कौन से पेज पे ट्रिगर हो, मतलब कौन से पेज को ये बताया जाए गूगल पे कि ये कन्वर्जन हो गया। तो उसके लिए आपको थैंक यू पेज का यूआरएल पता होना चाहिए। थैंक यू पेज से मेरा मतलब है कि जब भी किसी ने आपके प्रोडक्ट को बाय कर लिया तो जब वो फाइनल पेज पे आता है जहाँ पे ये लिखा हुआ है योर ऑर्डर इज़ प्लेस्ड या thank you for this purchase और आपकी ऑर्डर डिटेल है, उस पेज का यूआरएल आपको पता होना चाहिए। तो उस पेज के यूआरएल पता होने के लिए आप एक डेमो बाइंग कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आप अपनी website पे जाके एक प्रोडक्ट को पूरी तरह से परचेस करेंगे और लास्ट पेज पे जाके रुके रहेंगे। तो मैं यहाँ पे किसी प्रोडक्ट को परचेस करता हूँ, ये किसी भी डेमो website पे मैं आ गया हूँ, यहाँ पे मैं आपको परचेस करके बता रहा हूँ। मुझे बस आपको बताना है कि यूआरएल में क्या चीज़ कॉपी करना है।
तो मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट करके, कलर सिलेक्ट करके, जो भी है आपका वो सिलेक्ट करके इस प्रोडक्ट को हम बाय करेंगे। और कैश ऑन डिलीवरी वाले ऑप्शन से बाय कर लेना आप और ज़ीरो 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 सारे एड्रेस वगैरह में डाल देना, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी और आप आसानी से बाय कर पाएंगे। अगर आप अपनी वेबसाइट के लिए परचेस कर रहे हैं या डेमो पर्पज़ के लिए ही परचेस कर रहे हैं तो आप यहाँ सारी बिलिंग डिटेल्स में अपना ज़ीरो ज़ीरो डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम कैश ऑन डिलीवरी वाले ऑप्शन को चूज़ करके ऑर्डर प्लेस करेंगे। अब दोस्तों आपके Shopify स्टोर पे इस तरीके से आप फाइनल पेज पे पहुंचते होंगे। थोड़ा सा लुक एंड फील आपके Shopify पेज का अलग हो सकता है, लेकिन हमको ध्यान देना है यहाँ यूआरएल पे। अब दोस्तों इस यूआरएल में से आपको एक ऐसी चीज़ चूज़ करना है जो बाकी पेजेस पे नहीं है लेकिन इस पेजेस पे है, और हर बार जब भी ये पेज आएगा तो उसमें वो कॉमन रहेगी। जैसे कि इस पेज पे ये आ रहा है ऑर्डर रिसीव्ड, आपके पेज पे हो सकता है थैंक यू अंडरस्कोर या थैंक अंडरस्कोर यू हो या कुछ और भी हो, तो उस चीज़ को कॉपी करना है। अगर आप चेकआउट कॉपी करेंगे तो चेकआउट तो पिछले पेज पे भी था, तो चेकआउट को कॉपी नहीं करना है। ऑर्डर रिसीव्ड जो है वो केवल इसी पेज पे आपको देखने को मिलेगा। ऐसा ही कुछ ना कुछ वर्ड आपके थैंक यू पेज के यूआरएल पे भी होगा, उस वर्ड को आपको यहाँ कॉपी करना है ताकि हम हमारे Tag Manager में ये बता पाएँ कि कौन से पेज पे ट्रिगर करना है conversion tracking को। तो मैं यहाँ पे ये ऑर्डर रिसीव्ड को एज इट इज़ कॉपी कर लेता हूँ। अब हम वापस Tag Manager में आ जाते हैं। यहाँ, यहाँ ट्रिगर की बटन में ये पेंसिल की बटन को क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्लस की बटन दबाएंगे। प्लस की बटन दबा के हम वापस से पेंसिल की बटन दबाएंगे और पेज व्यू पे जाएंगे। पेज व्यू यानी कि वो पेज अगर अपीयर होता है तो। पर इसमें हमारे पास दो ऑप्शन है, ऑल पेजेस या कोई पर्टिकुलर पेज। तो हमको केवल किसी पर्टिकुलर पेज को ही कन्वर्जन बताना है, इसलिए हम यहाँ सम पेज व्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ ड्रॉप डाउन वाले ऑप्शन में हम चूज़ करेंगे पेज यूआरएल। अब यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है हमारे पास कंटेंट्स, ठीक है। तो पेज यूआरएल में क्या होना चाहिए? पेज यूआरएल में होना चाहिए ऑर्डर डैश रिसीव्ड, जो कि अभी हमने वहाँ से कॉपी किया, ठीक है। इस तरीके से आप उस पर्टिकुलर वर्ड को यहाँ पे पेस्ट करके फिर इसको हम कर देंगे सेव और इसको भी हम कर देंगे सेव। यहाँ पे नाम डाल सकते हैं proper Google Ads conversion tracking, मैं यहाँ लिख देता हूँ डेमो। और फिर दोस्तों इसके बाद हम इसको यहाँ पे सबमिट की बटन दबा देंगे और इसको पब्लिश कर देंगे और यहाँ कंटिन्यू कर देंगे। दोस्तों इस तरीके से आपका Google Ads का कन्वर्जन सेटअप हो गया आपके Shopify स्टोर पे। इसी तरीके से आप WordPress पे भी कर सकते हैं। अब दोस्तों एक और नई चीज़ आई है जो है एनहेंस्ड कन्वर्जन, जिसमें ज़्यादा स्पेसिफिक डेटा ट्रांसफ़र होता है आपकी वेबसाइट से आपके Google Ads के लिए। तो उसे कैसे सेटअप करना है उसे भी हम लगे हाथ इसी वीडियो में देख लेते हैं। तो इसलिए दोस्तों आपने जो कन्वर्जन सेटअप किया था इसको यहाँ पे डन कर देंगे। डन करने के बाद आप वापस उसी परचेस डेमो वाली बटन पे क्लिक करेंगे या जो भी आपने अपने कन्वर्जन का नाम दिया उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से आपको दिखेगा, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना, यहाँ पे आपको लिखा मिलेगा एनहेंस्ड कन्वर्जन। इसमें ये ड्रॉप डाउन के बटन को हम दबाएंगे और यहाँ पे टर्न ऑन की बटन को हम दबाएंगे, टर्न ऑन एनहेंस्ड कन्वर्जन। दोस्तों इसमें दो ऑप्शन आ रहे हैं आपके पास, गूगल टैग और Google Tag Manager या एपीआई। तो यहाँ पे हम गूगल टैग वाली बटन पे क्लिक करेंगे और फिर इसमें नेक्स्ट की बटन को दबाएंगे।
ये वापस से बोल रहा है कि आप अपने यूआरएल को एक बार यहाँ पे डालो, तो हम यहाँ पे अपने website का यूआरएल डाल देते हैं। एक बार चेक यूआरएल के बटन दबाएंगे। दोस्तों एनहेंस्ड कन्वर्जन हम तभी सेटअप कर सकते हैं जब हमारा पहले से कन्वर्जन सेटअप हो चुका हो। तो अब यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन आ गए हैं, गूगल टैग या Google Tag Manager. हम Google Tag Manager वाले पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे और इसको यहाँ पे हम सेव कर देंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप जो होगी वो Google Tag Manager में जाके होगी। तो दोस्तों हम हमारे वापस Google Tag Manager में आ गए। यहाँ पे आपको जो आपने टैग क्रिएट किया था Google Ads कन्वर्जन का tracking tag जो आपने क्रिएट किया था उसी को वापस से हम क्लिक करेंगे। तो मैं ये डेमो वाले पे क्लिक करता हूँ और इसमें आपको यहाँ पेंसिल की बटन दबानी है इधर, और इसमें स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक लाइन लिखी दिखेगी include user data from your website, तो इस पर हम टिक करेंगे। इसमें यहाँ पे सिलेक्ट यूजर प्रोवाइडेड डेटा आ रहा है, इसको हम टिक करेंगे। इसमें न्यू वेरिएबल पर जाएंगे और न्यू वेरिएबल पर जाने के बाद आपके पास यहाँ ऑप्शन आ रहा होगा ऑटोमेटिक कलेक्शन। इस ऑटोमेटिक कलेक्शन वाली बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेव कर देंगे। और यहाँ पे भी मैं यहाँ पे डेमो लिख रहा हूँ, आपको डेमो लिखने की जरूरत नहीं है। और इस तरीके से मैं इसको सेव कर दूंगा। बस और कुछ नहीं करना दोस्तों। नीचे ट्रिगर वैसा का वैसा ही रहेगा। यहाँ पे आप सेव की बटन दबा देंगे और इसको वापस से सबमिट कर देंगे और इसको पब्लिश कर देंगे। दोस्तों इस तरीके से आपका Google Ads एनहेंस्ड कन्वर्जन भी सेटअप हो चुका है। अगर आपको इस प्रोसेस में कोई दिक्कत है तो दोस्तों आप मेरे साथ फ्री कॉल भी बुक कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप करके कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एड्स या सेटअप से रिलेटेड कोई सर्विसेज चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।